देश की राजधानी दिल्ली में चोर लगातार बेखौफ होते नजर आ रहे हैं। मेहनत की कमाई से खरीदी गई चार पहिया गाड़ियां लगातार सार्वजनिक स्थानों से चोरी हो रही हैं। चोरी होने की पूरी घटनाएं सी सी टी वी कैमरे में कैद हो रही हैं, लेकिन अफसोस कि पुलिस द्वारा कोई ठोस कार्रवाई नहीं की जा रही। आप लोगों को जानकर हैरत होगी कि दिल्ली एन सी आर देश में होने वाली कार चोरी के लिए छप्पन प्रतिशत से अधिक जिम्मेदार है। ये जानकारी मशहूर कार Insurance Company इक्को की एक रिपोर्ट से पता चलती है। अगर हम सरल भाषा में समझें तो दिल्ली में हर बारह मिनट में एक वाहन चोरी होता है और ये दिल्ली में होने वाली कुल अपराधों का लगभग बीस प्रतिशत ही है। अगर हम बात करें सबसे अधिक चोरी वाले इलाकों की तो भजनपुरा, रोहिणी, उत्तम नगर, दयालपुरी, सुल्तानपुरी, नोएडा सेक्टर बारह और साउथ सिटी इसमें शामिल है। वहीं हमारे सर्वे में इन चोरियों से जुड़ी कई तरह की बातें सामने आई हैं, जिसमें चोरी होने में सबसे आगे भारत की लोकप्रिय हैचबैक कार मारुति वैगनआर और मारुति स्विफ्ट है। इसके बाद Hyundai Creta, Santro, Honda City का स्थान आता है। इन आंकड़ों को देख पता चल रहा है कि चोर उन गाड़ियों को ज़्यादा चुरा रहे हैं जिनकी मार्केट में ज़्यादा मांग है। वहीं इस मामले से जुड़े सवालों पर पुलिस का कहना है कि चोरियों के बढ़ने की एक वजह कॉलोनी के बाहर सड़क किनारे पार्किंग करना और यू पी हरियाणा की सीमाओं का नज़दीक होना है। भारत सरकार की तरफ से कहा गया है कि गाड़ियों का इंश्योरेंस होना अनिवार्य है। यही कारण है कि चोरी होने के बाद वाहन मालिक पुलिस अधिकारियों पर वाहन ढूंढने का दबाव नहीं बनाते, क्योंकि उन्हें इंश्योरेंस की राशि मिल जाती है। बता दें कि गाड़ी चोरी पर की हुई रिसर्च के मुताबिक हम कह सकते हैं कि चोरी हुए वाहनों की जांच ना के बराबर होती है और अब तो एफ I R online माध्यम से भी दर्ज की जाती है। यही कारण है कि वर्तमान में थाना एस एच ओ या बाकी पुलिस अधिकारी बढ़ती चोरी के लिए जवाबदेह नहीं होते। इन्हीं तरह की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Jhalko Delhi.